नमस्कार, NAGPUR_HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं Nagpur की विविध हलचल पर।
अमृतवेला ट्रस्ट के प्रमुख गुरप्रीत सिंह उर्फ रिंकू वीर द्वारा शहर में सत्संग किया जाता है। सत्संग को सुनने के लिए ज्यादातर सिंधी समुदाय के ही श्रद्धालु होते हैं। हाल ही में एक वीडियो में गुरप्रीत सिंह ने इष्टदेव झूलेलाल साहिब पर जो टिप्पणी की है, उसका अखिल भारतीय सिंधी समाज विदर्भ प्रांत ने निषेध किया है। विदर्भ प्रांत अध्यक्ष गोवर्धन कोडवानी ने बताया कि इष्टदेव झूलेलाल सिंधी समाज के पूजनीय देवता है। विदर्भ प्रांत प्रवक्ता अशोक आहूजा ने बताया कि आदि अनादि काल से सिंधी समाज के इष्टदेव श्री झूलेलाल साहिब का पूजन बड़ी श्रद्धा और आस्था से किया जाता है। पदाधिकारियों ने कहा कि हमारे इष्टदेव के संबंध में गुरप्रीत सिंह द्वारा की गई खेदजनक टिप्पणी का हम निषेध करते हैं। इस अवसर पर अखिल भारतीय सिंधी समाज विदर्भ प्रांत के अध्यक्ष गोवर्धन कोडवानी, राष्ट्रीय सलाहकार सुंदरलाल तारवानी, विदर्भ प्रांत प्रवक्ता अशोक आहूजा, सह सचिव हरीश मूलचंदानी, कोषाध्यक्ष भागचंद केवल रामानी आदि उपस्थित थे। गुरु घासीदास सतनामी समाज मानव उत्थान ट्रस्ट एवं समस्त सतनामी समाज के तत्वाधान में परम पूज्य गुरु घासीदास बाबा की दो सौ पैंसठवीं जयंती के पावन पर्व पर दो दिवसीय जयंती समारोह का आयोजन मिनीमाता नगर गुरु घासीदास गुरुद्वारा में किया गया। आयोजकों में से मंथीर दास भट्टाचार्य, धनराज बंजारे, रामकुमार खुटेल, रुपेश कुर्रे, कृष्णा लहरे, सुनील कोसरे, लक्ष्मण टंडन, रेखचंद कुर्रे, हरिचंद बंजारे, कन्हैया बंजारे, शंकर मार्कंडे आदि उपस्थित थे। सर्वप्रथम गुरु घासीदास की प्रतिमा पर पुजारी संतराम कोसरे द्वारा माल्यार्पण किया गया। इसके पश्चात आरती वंदना और जयकारा लगाते हुए बाबा जी के चरण पादुका को महिलाओं व युवतियों ने मंगल कलश शीश पर लेकर शोभा यात्रा प्रारंभ कर दी। सतनाम संस्कृति पंथी कला मंडल के सदस्यों ने रैली में भाग लेते हुए अपनी कला प्रस्तुत की। संत मनिकदास गुरुजी ने अपनी टीम के साथ भजन कीर्तन किया। उनके पीछे सतनाम के अनुयायी बड़ी संख्या में श्वेत वस्त्र धारण कर पैदल शोभा यात्रा का मान बढ़ाते रहे थे। संपूर्ण नगर भ्रमण कर पुनः गुरुद्वारा में रैली का समापन किया गया। इसके पश्चात जल अभिषेक और अन्य प्रक्रियाओं की उपस्थिति मान्यवरों द्वारा पूर्ण किया गया। रामदासपेठ लेडीज क्लब के किटी ग्रुप द्वारा बाय बाय 2021 welcome 2022 theme पर रंगारंग कार्यक्रम का आयोजन किया गया। अलग-अलग वेशभूषा में सुसज्जित ग्रुप के सदस्यों ने उत्साह के साथ सभी कार्यक्रमों में हिस्सा लिया। इस कार्यक्रम की मेजबान प्रियल शाह और शैली पुनिया ने कहा कि ग्रुप द्वारा हर महीने में विभिन्न थीम पर कार्यक्रम आयोजित किया जाता है। चूंकि दिसंबर का महीना चल रहा है और साल 2021 के कुछ दिन ही शेष बचे हैं, इसलिए हमने इस महीने बाय बाय 2021 की थीम रखी। पूर्ण उत्साह के साथ हम साल 2022 का स्वागत करना चाहते हैं।
इस दौरान विभिन्न खेलों का भी आयोजन किया गया, जिसमें एक अनूठा पासिंग दी मोबाइल गेम बहुत ही रोमांचक रहा। इस कार्यक्रम में निधि राठी, शीतल अग्रवाल, रक्षा दावड़ा, रूपल मानधनिया, मधु अग्रवाल, काजल कामवानी, उमंग अग्रवाल, प्रियंका ओसवाल, वनिता खोड़े, प्रियंका शर्मा, पद्मजा व्यास, स्नेहा गांधी, रितु सारडा, सोनाली रावल, डॉली पटेल, रिया गुप्ता, नीता गांधी, मनीषा अग्रवाल, दीपा जाजोदिया, स्नेहा लखोटिया आदि ने हिस्सा लिया। खाटू नरेश बाबा श्याम के सुमधुर संगीतमय भजनों के कार्यक्रम का आयोजन तरोड़ स्थित छतरपुर फार्म में हर्षोल्लास से किया गया। बाबा श्याम के भव्य दरबार श्याम भजन प्रवाहकों द्वारा बहाई गई भजनों की अमृत गंगा एवं उसमें डूबे श्याम प्रेमियों की उपस्थिति से मानो साक्षात खाटूधाम साकार हो गया। कार्यक्रम की शुरुआत नगर के भजन प्रवाहक श्याम शुभम की जोड़ी द्वारा गणेश वंदना कर सुंदरकांड पाठ के साथ की गई। कार्यक्रम स्थल पर बाबा का भव्य दरबार सजाकर अलौकिक श्रृंगार किया गया एवं छप्पन भोग लगाया गया। कोलकाता के कारीगरों द्वारा कोलकाता के फूलों से सजाए गए बाबा के भव्य दरबार में अखंड ज्योत प्रज्वलित की गई। भजनों की शुरुआत Nagpur की भजन प्रवाहिका जया आचार्य व कामठी के हर्ष शर्मा द्वारा की गई। उनके द्वारा कई श्याम भजनों की प्रस्तुति की गई। इसके पश्चात कोलकाता से आई राजू मेहरा ने अपने भजनों से श्याम प्रेमियों को भाव विभोर कर दिया। उनके द्वारा तेरे आगे लाज मुझे आती नहीं आदि भजनों की प्रस्तुति की गई। महामेट्रो ने मल्टी मॉडल इंटीग्रेशन के तहत यात्रियों के लिए कई उपाय किए हैं, जिनमें ई बाइक, ई रिक्शा, इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए चार्जिंग पॉइंट, मेट्रो स्टेशनों पर फीडर बसें और हर मेट्रो स्टेशन पर यात्रियों के लिए साइकिल की व्यवस्था की गई है। ऑरेंज और इक्का लाइन कॉरिडोर यह साइकिल चलाने वाले नागरिकों के बीच बहुत लोकप्रिय है। मेट्रो स्टेशन पर खड़ी साइकिलें माई बाइक और वीआईपीएल के स्वामित्व में है। ये सभी साइकिल ऐप द्वारा संचालित है और नागरिक मेट्रो स्टेशन से आसानी से साइकिल ले सकते हैं। इस साइकिल का उपयोग मेट्रो से यात्रा करते समय साइकिल से मेट्रो स्टेशन से मंजिल तक किया जा सकता है और यह साइकिल आपको एक महीने के लिए भी मिल सकती है। मेट्रो स्टेशन पर उपलब्ध साइकिल दैनिक, साप्ताहिक और एक महीने के लिए उपलब्ध है, जिसका मासिक या दैनिक इस्तेमाल के अनुसार तय किया गया शुल्क ग्राहकों को देना होगा। खास बात तो यह है कि मेट्रो स्टेशन पर नागरिक, स्कूल और कॉलेज के बच्चे रोजाना मेट्रो से सफर कर रहे हैं और मेट्रो का सफर पूरा होने के बाद मेट्रो स्टेशन से साइकिल का इस्तेमाल कर रहे हैं। NAGPUR मेट्रो रेल परियोजना की ऑरेंज और इक्का लाइनें हर 15 मिनट में सुबह साढ़े छह बजे से लेकर रात के 9 बजे तक खुली रहती है। वर्तमान में Nagpur के विभिन्न अस्पतालों में 6000 बिस्तरों की क्षमता है। कोविड महामारी के दौरान उत्पन्न हुई स्थिति और मरीजों को होने वाली असुविधाओं को देखते हुए Nagpur की स्वास्थ्य व्यवस्था को यह क्षमता बढ़ाकर 12,000 बिस्तर तक पहुंचाने की जरूरत है। इस आशय के विचार दत्ता मेघे मेडिकल कॉलेज के नवभवन के उद्घाटन समारोह के अवसर पर केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने व्यक्त किए। समारोह में नेता प्रतिपक्ष देवेंद्र फडणवीस, वरिष्ठ नेता दत्ता मेघे, डॉक्टर वेद प्रकाश मिश्रा, पूर्व सांसद अजय संचेती, सागर मेघे आदि उपस्थित थे।
गडकरी ने आगे कहा कि कोविड 19 के समय मेघे परिवार ने मरीजों की काफी मदद की। वह बहुत बड़े संकट का समय था। न पर्याप्त ऑक्सीजन, न पर्याप्त चिकित्सा उपकरण उपलब्ध थे। इसलिए अब मेडिकल कॉलेजों की तादाद और उनकी बेड क्षमता बढ़ा दी गई है। देश में डॉक्टरों की संख्या बहुत कम है। देश में अब भी चार लाख चौबीस हजार अतिरिक्त डॉक्टरों की जरूरत है। इसलिए मेडिकल और पैरामेडिकल कॉलेजों की संख्या दोगुनी करने की संभावना है। गडकरी ने कहा कि इस अस्पताल से Nagpur, हिंगना और कलमेश्वर तालुका के मरीजों को निश्चित रूप से फायदा होगा। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी की पहल से हाल ही में मानस एग्रो और लिफिनिटी बायो एनर्जी के बीच एग्रोविजन कृषि प्रदर्शन के दौरान एक समझौता करार पर दोनों कंपनियों के प्रतिनिधियों ने हस्ताक्षर किए। इस एमओयू के तहत तीन एलएनजी स्टेशन स्थापित किए जाएंगे। इससे भविष्य में देश से ईंधन की लागत कम होगी और प्रदूषण से होने वाले नुकसान को भी रोका जाएगा। इस मौके पर केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी मौजूद थे। गडकरी ने कहा कि बायो एलएनजी कृषि अपशिष्ट, जैविक अपशिष्ट, औद्योगिक अपशिष्ट और घरेलू कचरे से उत्पन्न होता है। डीजल वाहनों में इसके इस्तेमाल से प्रदूषण को काफी हद तक कम करने में मदद मिलेगी। जिन घटकों से इसे बनाया जाना है, ये घटक इस देश के किसानों से बड़ी संख्या में प्राप्त किए जा सकते हैं। इससे किसान घर कृषि कचरे से अधिक कमाई कर सकेंगे, जिससे देश के ईंधन जरूरतों को पूरा करके ईंधन आयात करने की लागत, जो वर्तमान में आठ लाख रुपए करोड़ है, उससे काफी कम हो जाएगी। इस जैव ईंधन पर वाहन चलाने का एक सफल प्रयोग हाल ही में पूरा हुआ है और आईएसओ मानक 15,500 के तहत डीजल पर चलने वाली बसों को पूरी तरह से जैव ईंधन पर चलने के लिए डिजाइन किया गया है। बिजली विकास का इंजन है। बिजली कंपनियों को बचाना हमारा कर्तव्य है। बिजली उपभोक्ताओं के साथ अच्छा संवाद बनाए रखा जाए। बिल का भुगतान करने वाले ग्राहक का सम्मान किया जाए। इस आशय का आह्वान ऊर्जा मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने महाराष्ट्र राज्य पिछड़ा वर्ग विद्युत कर्मचारी संघ के डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर श्रमिक प्रशिक्षण केंद्र और नए हॉल के उद्घाटन समारोह में किया। इस अवसर पर कार्यकारी अध्यक्ष एस के हनवते, महासचिव प्रेमानंद मौर्य, मुख्य आयोजक वाई के कामले मुख्य अतिथि थे, जबकि एसोसिएशन के अध्यक्ष डॉक्टर संजय घोड़के ने कार्यक्रम की अध्यक्षता की। डॉक्टर राउत ने निर्देश दिया कि बिजली कंपनियों के अधिकारी व कर्मचारी गुणवत्ता और कौशल से समझौता न किया जाए। प्रशिक्षण केंद्र को अत्याधुनिक आधार पर स्थापित किया जाना चाहिए। ऊर्जा मंत्री ने नई तकनीक विकसित करने की अपील की। कार्यक्रम में सूत्रधार कंपनी के सलाहकार उत्तम झालटे, महापारेषण के संचालक अनिल कोलप, प्रभारी कार्यकारी संचालक सुगत गमरे, महावितरण Nagpur परिक्षेत्र के प्रादेशिक संचालक सुहास रंगारी, Nagpur प्रमंडल के मुख्य अभियंता दिलीप दोड़के, गोंदिया परिमंडल के मुख्य अभियंता बंडू वासनिक, महापारेषण के प्रभारी मुख्य अभियंता सतीश अणे, मुख्य अभियंता वाशी महेंद्र वालके, कार्यकारी अभियंता हेमराज ढोके, राजेश घाटोल मुख्य रूप से उपस्थित थे।
मारवाड़ी युवा मंच Nagpur शाखा द्वारा राज्य स्तरीय बास्केटबॉल विजेता गुंजन निखिल मंत्री को राष्ट्रीय बास्केटबॉल टूर्नामेंट के लिए चुने जाने पर और अतुल कोटेचा को महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस व्यापार और उद्योग प्रकोष्ठ के राज्य अध्यक्ष के रूप में चुने जाने पर सत्कार किया गया। मारवाड़ी युवा मंच के विदर्भ प्रमुख महेश बंग के द्वारा मारवाड़ी युवा मंच Nagpur शाखा के अध्यक्ष कन्हैया मंत्री, सचिव हेमंत शर्मा, कोषाध्यक्ष अश्विन अग्रवाल की उपस्थिति में शॉल, स्मृति चिन्ह और गुलदस्ता देकर मान्यवरों का सत्कार किया गया। गुंजन मंत्री ने अपनी सफलता का श्रेय पिता निखिल मंत्री और माता ममता मंत्री को दिया है, इसलिए उनका भी सत्कार किया गया। इस अवसर पर नरसिंह दास मंत्री, सुनील मंत्री, पूर्व अध्यक्ष राजेश अग्रवाल, नगर सेवक निशांत गांधी, सुधीर बाहेती, संजय पालीवाल, लक्ष्मीनारायण मनियार, संजीव अग्रवाल, दीपक अग्रवाल, सुनील करवा, सुमित माहेश्वरी, अनिल मंत्री, अखिल मंत्री, निखिल मंत्री, प्रकाश हेड़ा, संजय पुगलिया, अरविंद कोटेचा सहित मंत्री और कोटेचा परिवार के सदस्य मुख्य रूप से उपस्थित थे। आज 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्र पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के ज़रिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college, doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल, कामटी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दत्त के मनपा हाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल, इमामवाड़ा इंदिरा गांधी अस्पताल, गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल, पांचपावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है।
Nagpur महानगर पालिका के एनडीएस दस्ते ने सोमवार को प्लास्टिक पतंगों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए 100 प्लास्टिक पतंगे जब्त कर कुल पाँच हजार रुपए का जुर्माना वसूल किया। टीम के सदस्यों द्वारा लक्ष्मीनगर जोन में सात पतंग दुकानों से 100 प्लास्टिक पतंगे जब्त की गई। सर्च टीम ने मनपा क्षेत्राधिकार के अंतर्गत 10 जोन में बावन दुकानों का निरीक्षण किया। इसके अलावा उपद्रव खोजी दल ने एनडीएस प्रमुख वीरसेन तांबे के मार्गदर्शन में ये अभियान चलाया। आज तक दिनदर्शिका तारीख, पंचांग, ज्योतिष, मुहूर्त की जानकारी बताने वाला एक साधन था। कोरोना के कारण पूरी दुनिया मानसिक प्रताड़ना का सामना कर रही है। इस महामारी के चलते स्वास्थ्य और मानसिक स्वास्थ्य का ख्याल रखना अत्यंत आवश्यक है। ये सबको समझ में आ गया है। इसे जोड़ देने के लिए शरीर के साथ साथ मन और आत्मा का संतुलन भी उतना ही महत्वपूर्ण होता जा रहा है। सांडू आरोग्य दर्शिका में दी गई जानकारी का उपयोग करके साल के तीन दिन स्वस्थ और सुदृढ़ रहने की शुभकामनाएं केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने दी। सांडू द्वारा निर्मित आरोग्य दर्शिका कोरोना के संकट में भारतीयों को मानसिक आधार देगा, ये विश्वास केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने व्यक्त किया। पिछले 122 वर्षों से आयुर्वेदिक दवाइयों का निर्माण करने वाली कंपनी ने आरोग्य दर्शिका 2022 हिंदी संस्करण का विमोचन किया है। नितिन गडकरी द्वारा आरोग्य दर्शिका 2022 के हिंदी संस्करण का विमोचन हाल ही में किया गया। ये आरोग्य दर्शिका मराठी, हिंदी और अंग्रेजी भाषा में उपलब्ध कराई गई है। इस समय सांडू फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड के निदेशक डॉक्टर शशांक सांडू, सांडू कंपनी के विज्ञापन प्रबंधक मोहन आम्बेकर और विदर्भ क्षेत्र के बिक्री प्रबंधक निखिल बैस मौजूद थे। सांडू फार्मास्यूटिकल्स ने इस आरोग्य दर्शिका में आयुर्वेद के प्राचीन विज्ञान को दैनिक जीवन में उतारा है। पांडे लेआउट स्नेहानगर खामला स्थित विट्ठल रुक्मिणी मंदिर में अठारह महापुराणों की दिव्य श्रृंखला में श्री नारद महापुराण की दिव्य कथा में आचार्य राजललन महाराज ने तुलसी के महत्व पर प्रकाश डाला। सुंदरकांड महिला मंडल, नगर विट्ठल रुक्मिणी मंदिर समिति, खामला शारदा माता मंदिर, हनुमान मंदिर समिति एवं गायत्री महिला मंडल सभी मंडलों के सहयोग से आयोजित श्री नारद महापुराण की दिव्य कथा में आचार्य राजललन गोपाल महाराज ने कहा कि तुलसी धारण कर किया प्रत्येक कार्य पूर्ण कार्य का फल पूर्ण रूप से अटल होता है। दिए हुए दान में तुलसी रख देने से वह दान सर्वश्रेष्ठ होता है। तुलसी के बिना भगवान नारायण न तो कोई पदार्थ और न ही कोई पूजा स्वीकार करते हैं। महाराज ने कहा कि उत्तर या पूर्व या उत्तर पूर्व के किनारे तुलसी लगाने से घर का वास्तु दोष दूर होता है। घरों में सदैव विषम संख्या में तुलसी लगानी चाहिए। महाराज ने लक्ष्मी नारायण की भी कथा का रसापन भक्तों को कराया। लक्ष्मी नारायण की झांकी के दर्शन से भक्त भाव विभोर हो उठे। सुबह भक्तों को पूजन सच्चिदानंद महाराज ने करवाया। सुबह पूजन का समय आठ बज के तीस मिनट एवं कथा का समय दोपहर तीन बजे से छह बजे तक रखा गया है। कीर्तन कथा का आयोजकों ने लाभ लेने की प्रार्थना भक्तों से की है। ग्रामीण विकास मंत्रालय और महाराष्ट्र राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत महमूदा शिक्षण और महिला ग्रामीण विकास बहुउद्देशीय संस्था में कार्यरत दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल्य योजना के लोनारा स्थित केंद्र द्वारा केरल खाद्य महोत्सव का आयोजन किया गया। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि तुषार मेश्राम, निर्देशक डीडीयूजीकेवाई तथा डॉक्टर एस एम राजन, निर्देशक law college Madan Kadve, principal Central India Institute of Pharmacy Swati Bodhankar, Sagar Thakare, doctor Swati Raut, doctor Seema Chikhale, doctor Yasmin Siddiqui, Beena Roy, principal Central India Nursing College विशेष अतिथियों के रूप में उपस्थित थे। इस केरल फूड फेस्टिवल का उद्देश्य छात्रों को हॉस्पिटैलिटी ट्रेड में तैयार करने में मदद करना था। इससे छात्रों को ये सीखने में मदद मिली कि ग्राहकों को उत्पादों को कैसे पूरा किया जाए और आतिथ्य क्षेत्र में विभिन्न प्रकार के दक्षिण भारतीय खाद्य पदार्थों को कैसे तैयार किया जाए और परोसा जाए। तुषार मेश्राम ने इस बारे में बताया कि उत्सव का आयोजन आतिथ्य छात्रों को व्यवहारिक अनुभव देने के उद्देश्य से किया गया था, जो उन्हें अपने कौशल और प्रतिभा को विकसित करने में मदद करेगा। साथ ही इस तरह के त्योहार से छात्रों को टीम वर्क आदि कौशलों को बढ़ाने में मदद मिलती है।
वरिष्ठ पत्रकार राहुल देव ने कहा कि महामना पंडित मदन मोहन मालवीय और पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी का हिंदी के उत्थान में अत्यंत महत्वपूर्ण योगदान रहा है। राहुल देव महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय में मदन मोहन मालवीय और अटल बिहारी वाजपेयी के जन्म दिवस पर महामना और अटल की हिंदी सेवा विषय पर आयोजित ऑनलाइन संगोष्ठी में बतौर वक्ता उद्बोधन दे रहे थे। कार्यक्रम की अध्यक्षता विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर रजनीश कुमार शुक्ल ने की। इस अवसर पर वक्ता के रूप में वरिष्ठ पत्रकार शंभुनाथ शुक्ल उपस्थित थे। राहुल देव ने कहा कि जब हिंदी को दबाया जा रहा था, तब मालवीय ने हिंदी का झंडा उठाया। उन्होंने बड़े पैमाने पर हिंदी में लेखन और पत्रकारिता की। उन्हें विलक्षण संस्था निर्माता और एक भाषा योद्धा के रूप में हमेशा याद किया जाएगा। उनकी हिंदी सेवा दरअसल देश की ही सेवा थी। अटल जी की हिंदी सेवा को लेकर राहुल देव ने कहा कि अटल जी इतने व्यस्त राजनीतिक जीवन के बीच भी हिंदी कविताएं लिखते थे, अतः वे हिंदी निष्ठा के प्रतीक थे। राष्ट्रधर्म, स्वदेश और पांचजन्य जैसे अखबारों के संपादक तथा पत्रकार के रूप में उन्होंने हिंदी को आगे ले जाने का बहुत प्रयास किया। सावनेर तहसील में स्थित स्थानीय अरविंद इंडो पब्लिक स्कूल में पूर्व प्रधानमंत्री व भारत रत्न अटल बिहारी वाजपेयी एवं भारत रत्न पंडित मदन मोहन मालवीय की जयंती बड़ी सादगी से मनाई गई। इस सुशासन दिवस कार्यक्रम का शुभारंभ प्राचार्य राजेंद्र मिश्र ने अटल जी एवं मालवीय जी की प्रतिमा पर माल्यार्पण करते हुए किया। रंजना ठाकुर तथा स्कूली छात्रों ने भाषण दिए। प्राचार्य मिश्र ने दोनों महान विभूतियों की उपलब्धियों पर विस्तृत जानकारी दी और उनके जीवन पर प्रकाश डाला। स्कूल के नोटिस बोर्ड पर ज्ञानवर्धक जानकारी दी गई थी। कार्यक्रम के सफलतार्थ हिंदी विभाग से निवोदिता कोचे, रंजना ठाकुर, पायल ढेंगरे, शुभम कारोकर एवं वंदना यादव ने परिश्रम किया। कार्यक्रम का संचालन गणित विभागाध्यक्ष वंदना बारापात्रे ने किया। अरविंद बाबू देशमुख प्रतिष्ठान के कार्यकारी अध्यक्ष एवं पूर्व विधायक डॉक्टर आशीष देशमुख ने स्कूल के उपक्रम की सराहना करते हुए सहभागी विद्यार्थियों का अभिनंदन किया। उत्तर भारतीय सभा के राष्ट्रीय कार्यकारी अध्यक्ष उमाकांत अग्निहोत्री को महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अंतर्गत उत्तर भारतीय सेल के प्रदेश अध्यक्ष पद पर नियुक्ति होने पर मुंबई से Nagpur प्रथम आगमन पर विमानतल पर उत्तर भारतीय सभा के पदाधिकारी व सदस्यों ने बड़े हर्षोल्लास से स्वागत किया। इस मौके पर Nagpur शहर जिला कांग्रेस कमेटी की कार्यकारिणी की भी भारी संख्या में कार्यकर्ताओं ने झंडा लेकर नारेबाजी की। उमाकांत अग्निहोत्री आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं, ये नारे लगाए गए। सबने एक दूसरे को मिठाई खिलाकर जश्न मनाया। अग्निहोत्री के उत्तर भारतीय सेल के प्रदेश अध्यक्ष बनने की खबर पाकर सौंसर, सावनेर, कामठी, कन्हान, पारडी, वाड़ी, वडधामना, बुट्टीबोरी, हिंगना, उमरेड, पाटन सावंगी, वलनी सभी जगह से उत्तर भारतीयों एवं कांग्रेस के सदस्य एवं पदाधिकारियों में खुशी की लहर दौड़ गई। खुशियों में डूबी उत्तर भारतीय सभा एवं कांग्रेस के पदाधिकारियों ने बधाई देते हुए कहा कि आपके उत्तर भारतीय सेल के प्रदेश अध्यक्ष बनने से मुंबई ही नहीं, पूरे महाराष्ट्र व देश में उत्तर भारतीयों की प्रदेश में ताकत और मजबूत होगी और उसे एक नई दिशा मिलेगी।
जिला न्यायालय NAGPUR के समक्ष Maharashtra and Goa notaries association के विदर्भ अध्यक्ष व प्रवक्ता एडवोकेट अशफाक शेख के नेतृत्व में व जिला वकील संगठन पूर्व अध्यक्ष एडवोकेट प्रकाश जायसवाल, वर्तमान अध्यक्ष एडवोकेट कमल सतूजा, सचिव नितिन देशमुख, एडवोकेट कुतुब जफर, एडवोकेट सुनील थोमरे, एडवोकेट योगेंद्र जाम्भुलकर की प्रमुख उपस्थिति में व अन्य नोटरियों व वकीलों की उपस्थिति में नोटरियों द्वारा फूलों से स्वागत कर जल्लोष कार्यक्रम का आयोजन किया गया। नोटरी एसोसिएशन के विदर्भ अध्यक्ष व महाराष्ट्र प्रवक्ता एडवोकेट अशफाक शेख ने बताया कि कुछ दिन पहले विधि व न्याय विभाग केंद्र सरकार द्वारा नोटरीज एक्ट में अमेंडमेंट कर एक प्रस्ताव मसौदा 2021 के रूप में निकाला गया था, जिसमें नोटरीज को प्रैक्टिस के लिए पहले पाँच वर्ष, बाद में पाँच पाँच वर्ष के दो रिन्यूअल ऐसे कुल पंद्रह वर्ष का कार्यकाल दिया गया था। इस मसौदे पर आपत्ति होने पर 15 दिसंबर तक आपत्ति व सुझाव मंगाए गए थे, जिसके विरोध में Maharashtra and Goa notary association Maharashtra की ओर से 14 दिसंबर 2021 को सफलतापूर्वक NAGPUR सहित पूरा महाराष्ट्र एक दिन नोटरी काम बंद आंदोलन किया गया। इस दौरान केंद्र सरकार के विधि व न्याय विभाग के दिशा निर्देश पर एसोसिएशन द्वारा आपत्ति व सुझाव भेजे गए और आखिरकार सरकार ने ड्राफ्ट रद्द कर दिया। वेद काउंसिल के एक प्रतिनिधि मंडल ने देवेंद्र पारेख के नेतृत्व में NAGPUR दौरे के दौरान केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर से मुलाकात की। वेद काउंसिल के पूर्व अध्यक्ष देवेंद्र पारेख ने उन्हें विदर्भ क्षेत्र के विकास के लिए वेद काउंसिल के प्रयासों के बारे में बताया। केंद्र सरकार द्वारा हाल ही में घोषित सात में से एक एकीकृत टेक्सटाइल पार्क की मांग की गई ताकि स्थानीय कपास को यहाँ ही मूल्यवर्धित किया जा सके। वेद काउंसिल के उपाध्यक्ष प्रदीप माहेश्वरी ने रिफाइनरी पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स की संभावनाओं के बारे में विस्तार से बताया कि इस बड़ी परियोजना से विदर्भ और आसपास के मध्य प्रदेश के जिले कैसे लाभान्वित होंगे। यदि विदर्भ में योजना बनाई गई तो टेक्सटाइल और पेट्रोकेमिकल दोनों विदेशी मुद्रा उत्पादन क्षेत्र है। विदर्भ से चावल का निर्यात लगातार बढ़ रहा है। उन्हें ग्रीन एनर्जी द्वारा उपयोग किए गए किसानों के इस्तेमाल के लिए सिंचाई प्रणाली के बारे में प्रस्तुति की प्रति दी। कृषि मंत्री को किसानों को बिजली आपूर्ति और सिंचाई के संबंधित विभिन्न स्कीम समझाए गए। कृषि मंत्री ने अवधारणाओं पर विचार करते हुए जल्द कार्रवाई करने का आश्वासन दिया। श्री दत्त विद्या मंदिर संस्था की ओर से दादा दादी नाना नानी दिवस बड़े उल्लास के साथ मनाया गया। कार्यक्रम की शुरुआत दीप प्रज्वलन से की गई। कार्यक्रम के अंतर्गत नृत्य, समूह गीत, नाटक के माध्यम से विद्यार्थियों ने अपने दादा दादी नाना नानी का मनोरंजन किया। दादा दादी नाना नानी की प्रतियोगिता हुई और विजेताओं को विविध पुरस्कार प्रदान किए गए। इस कार्यक्रम को अनिता तागड़े, प्राचार्य विनीता सिंह, मुख्याध्यापक स्वप्निल निम्बालकर का अमूल्य मार्गदर्शन रहा।
तो NAGPUR_HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।